Hello students, welcome back to my YouTube channel let's learn with doctor Sarita. Students, आज का हमारा क्लास respiratory system के बारे में होगा, जिसको कि हम श्वसन तंत्र कहते हैं। आज के क्लास में हम समझेंगे कि श्वसन क्या है, ठीक है। श्वसन के बारे में समझेंगे कि श्वसन किसे कहते हैं, श्वसन तंत्र क्या होता है, इसमें कौन-कौन से हमारे शरीर के अंग शामिल हैं जो कि मिलके श्वसन तंत्र का निर्माण करते हैं, श्वसन कितने प्रकार की होती है, आंतरिक श्वसन क्या होता है, बाह्य श्वसन क्या होता है, है ना, इन इंस्पिरेशन किसे कहते हैं, एक्स एक्सपिरेशन किसे कहते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि ऑक्सीकरण श्वसन क्या होता है, अनऑक्सीकरण श्वसन क्या होता है। इन सभी जो प्रश्नों की जानकारी हम आज के क्लास में समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए हम क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे कि श्वसन किसे कहते हैं। देखिए, सभी इंसान जो भी जितने भी प्राणी हैं, सभी इंसान जो भी प्राणी है, जो भी जीव है, इस वातावरण में, इस वायुमंडल में सांस लेता है और सांस छोड़ता है। तो इन दोनों प्रक्रियाओं को हम क्या कहते हैं, सम्मिलित रूप से सांस लेना और सांस छोड़ना ब्रीदिंग कहते हैं। ब्रीदिंग में क्या होती है, सांस हम लेते भी हैं, सांस छोड़ते भी हैं। ब्रीदिंग को हिंदी में श्वासोच्छ्वास कहते हैं, श्वासोच्छ्वास, ठीक है। तो ब्रीदिंग में क्या होता है कि हम सांस लेते भी हैं और सांस छोड़ते भी हैं, यानी कि इंस्पिरेशन करते हैं और एक्सपिरेशन करते हैं, है ना। तो हम अगर डेफिनेशन की बात करें कि श्वसन किसे कहते हैं, तो ऊर्जा प्राप्त करने के लिए जीवों द्वारा ऑक्सीजन लेने तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर निकालने की क्रिया को हम क्या कहते हैं, हम श्वसन कहते हैं, ठीक है। क्या उनसे क्रियाएं शामिल हो रही हैं, तो ऑक्सीजन हम ले रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर निकाल रहे हैं। यह दो प्रकार की होती है, एक कहते हैं वायवीय श्वसन और दूसरा अवायवीय श्वसन, दूसरा वायवीय श्वसन। अवायवीय श्वसन और वायवीय श्वसन को हम लास्ट में पढ़ेंगे। पहले हम देख लेते हैं कि जो हम श्वसन पढ़ रहे हैं तो श्वसन में जो हम क्या क्रियाएं होती हैं, तो सांस जो हमारा ब्रीदिंग होता है उसमें क्या करते हैं, हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं। तो सांस लेने के क्रम में हम कौन-कौन सी गैसों को ले रहे हैं और सांस छोड़ने के क्रम में कौन-कौन सी गैसों को छोड़ रहे हैं, यानी कि इंस्पिरेशन करते हैं तो हम क्या लेते हैं और एक्सपिरेशन करते हैं तो हम क्या ले रहे हैं, उसको हम समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, इस फिगर के माध्यम से हम समझते हैं कि जो ब्रीदिंग होती है उसमें क्या शामिल है, तो उसमें दो प्रक्रियाएं शामिल होती हैं, कौन-कौन सी, एक्सपिरेशन और एक्सपिरेशन, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, एक्सपिरेशन को अंतःश्वसन, यानी कि हम सांस अपने अंदर ले रहे हैं, और एक्सपिरेशन मतलब निःश्वसन, निःश्वसन यानी कि सांस को हम बाहर छोड़ रहे हैं। तो जब हम सांस अंदर ले रहे हैं, वायु कहाँ से ले रहे हैं, तो वायुमंडल से। वायुमंडल से हम सांस क्या कर रहे हैं, इनहेल। देखिए इस फिगर में ये वायुमंडल से सांस कहाँ जा रहा है, अंदर जा रहा है। तो हम सांस जब हमारे बॉडी में जा रहा है, वायु जा रहा है, तो हम क्या कर रहे हैं, अंदर ले रहे हैं, ठीक है। कहाँ से ले रहे हैं, तो वायुमंडल से ले रहे हैं। तो क्या क्या ले रहे हैं, तो हम इसमें ले रहे हैं नाइट्रोजन ले रहे हैं, कितना percent, seventy eight percent. O two ले रहे हैं यानी कि ऑक्सीजन ले रहे हैं twenty one percent, C O two ले रहे हैं zero point zero point zero three percent और जलवाष्प ले रहे हैं ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट, है ना। क्या क्या हम लिए, हमने लिया, हमने नाइट्रोजन लिया, ठीक है, हमने का ऑक्सीजन लिया, हमने कार्बन डाइऑक्साइड लिया और हमने जलवाष्प लिया, यानी कि वेपर, ठीक है। अब हम छोड़ क्या रहे हैं, तो हम, हमने लिया नाइट्रोजन 78 परसेंट जो हम बाहर कर रहे हैं। देखिए ये क्या हो रहा है, ये बाहर छोड़ रहा है, शरीर से बाहर जा रहा है निश्वसन में, है ना। निश्वसन में शरीर से हमारे बाहर क्या जा रहा है, ओ टू जा रहा है, ठीक है। तो हम O2 के साथ साथ अन्य गैसें भी, गैसों को भी छोड़ते हैं। हम जो लेते हैं वो हम छोड़ भी देते हैं, उसको मुक्त भी कर देते हैं। तो हमने लिया था जब 78 परसेंट नाइट्रोजन, हमने रिलीज़ भी किया 78 परसेंट नाइट्रोजन, हमने लिया ऑक्सीजन 28 परसेंट, लेकिन रिलीज़ किया कितना, 17 परसेंट, हमने 17 परसेंट ऑक्सीजन को रिलीज़ किया है, ठीक है। उसके बाद हमने कार्बन डाइऑक्साइड कितना लिया, 0.03 परसेंट लिया, लेकिन छोड़ा कितना, 4 परसेंट। तो यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जा रहा है आपका, कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा है बढ़ जा रही है। कितना हम ले रहे हैं, हम एक परसेंट से भी मतलब बहुत माइनर ले रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण से, ठीक है, क्योंकि और छोड़ क्या रहे हैं, तो छोड़ रहे हैं चार परसेंट। और उसके बाद जलवाष्प zero point zero five percent, तो उतना ही हमने सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट हम छोड़ रहे हैं। तो इस प्रकार देखिए कि चार परसेंट का हेर फेर हो रहा है, यानी कि चार परसेंट हम ऑक्सीजन ज़्यादा ले रहे हैं और चार परसेंट ऑक्सीजन हम आ, कम छोड़ रहे हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड हम कम ले रहे हैं लेकिन छोड़ रहे हैं ज़्यादा, ठीक है। तो इस रेशियो को याद करेंगे, यानी कि जितना नाइट्रोजन लिया नाइट्रोजन उतना छोड़ दिया, सेवेंटी एट परसेंट नाइट्रोजन लिया और सेवेंटी एट परसेंट ही हमने छोड़ा, इतना लिया इतना छोड़ा। ऑक्सीजन ट्वेंटी वन लिया था लेकिन ऑक्सीजन सेवनटीन ही छोड़ा, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड लिया zero point zero three percent, zero point zero three percent, लेकिन छोड़ा कितना, चार परसेंट, ठीक है। जलवाष्प लिया जीरो पॉइंट फाइव परसेंट लेकिन छोड़ा zero point six five percent, ठीक है। तो अंतर कहाँ हुआ, अंतर हमारे ऑक्सीजन में हुआ। ऑक्सीजन इक्कीस ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं सत्रह, ठीक है। Carbon dioxide zero zero point zero three ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं फोर परसेंट, तो फोर परसेंट का एक्स्ट्रा होता है, यानी कि हम कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा छोड़ते हैं और ऑक्सीजन ज़्यादा लेते हैं। हमें ऑक्सीजन से मतलब होता है क्योंकि ऑक्सीजन ही हमारे शरीर में जाकर और वो ऊर्जा का निर्माण करने में सहयोग करते हैं। तो इस प्रकार जो ब्रीदिंग की प्रक्रिया है, श्वासोच्छ्वास की प्रक्रिया है, हम श्वासोच्छ्वास किसको कहते हैं, सांस लेने को और सांस छोड़ने को, दोनों की सम्मिलित प्रक्रिया क्या करती है, ब्रीदिंग कहलाती है इंग्लिश में, हिंदी में क्या कहलाती है, श्वासोच्छ्वास, ठीक है, श्वासोच्छ्वास कहते हैं। तो इसमें क्या प्रक्रिया होती है, अंतःश्वसन और निःश्वसन। अंतःश्वसन में सांस ले रहे हैं, निःश्वसन में सांस को बाहर कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर कर रहे हैं हम, ठीक है, वायु को हम बाहर भेज रहे हैं। ओके, आगे हम देखते हैं जी आगे क्या है। तो इस फिगर के माध्यम से पहले हम समझते हैं कि हम जो हमने सांस लिया, ठीक है, तो सांस लिया उसमें कौन-कौन से अंग शामिल हो रहे हैं, हमारे जो श्वसन मार्ग है उसमें हमारे शरीर के कौन-कौन से अंग शामिल होते हैं। तो आप इस फिगर से समझने का प्रयास करिए। देखिए सांस हम कहाँ से लेते हैं, तो सबसे पहले नाक से लेते हैं, लेते हैं ना नाक से, नाक, नाक ही, नाक और मुँह दो चीज़ होता है, नाक और मुँह से हम सांस अपने अंदर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, कहाँ जाता है, तो उसके बाद हम ग्रसनी में आता है, ठीक है। नाक के बाद ग्रसनी जिसको कि फेरिंग्स कहते हैं, उसके बाद लैरिंग्स में आता है जिसको कि स्वरयंत्र कहते हैं, ठीक है। ये ये क्या होता है, ये रास्ता हमारा सांस लेने का और ये जो हमारा कंठ होता है वो एक दूसरे से मिला हुआ होता है, ठीक है। तो पहले सांस हमने नाक से लिया, मुंह से लिया, उसके बाद नासा, इसको क्या यानी कि नासा से लिया, नाक से लिया, और उसके बाद ग्रसनी में आया, ठीक है, ग्रसनी जिसको कि फेरेंक्स कहते हैं, उसके बाद लैरिंग्स में आया, ठीक है। उसके बाद कहाँ गया, तो ये हमारा ये ट्रेकिया होता है, यहाँ पे मेंशन नहीं है, लिखा नहीं हुआ है, बट ये क्या होता है, ये ट्रेकिया होता है। जो नासा, पहले नासा छिद्र में आएगा, ठीक है। नासा छिद्र क्या होता है, तो नासा छिद्र हमारे जो नाक का जहाँ से दो होल होते हैं ना नाक में, तो वहाँ से हम नाक क्या करते हैं, सांस को अंदर खींचते हैं। उसके बाद क्या आता है, नासा कपाट, यानी कि ना, नाक का जो ऊपरी लेयर होता है, जो जो ऊपरी भाग है नाक का, उसको कहते हैं नासा कपाट, वहाँ पे सांस जाता है, ठीक है। उसके बाद ग्रसनी में जाता है, ये आपका ग्रसनी यहाँ पे है, है ना, गले के पास, तो ग्रसनी में जाता है और ग्रसनी से ही भोजन भी अंदर जाता है। यहाँ से वायु भी अंदर जाती है ग्रसनी से, जो फेरिंग्स है इससे वायु भी अंदर जाती है और भोजन भी अंदर जाती है, यानी कि खाना भी अंदर जाता है। यहाँ तक दोनों का मार्ग एक होता है, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या होता है, एक फिर उसके बाद स्वर यंत्र में जाता है, ठीक है। स्वर यंत्र ये कहाँ होता है, तो ये गले के, जो गले के पास होता है स्वर यंत्र। उसके बाद वायु हवा जो होती है यहाँ पे आती है। उसके बाद कहाँ आता है, ट्रेकिया में आता है। ये ट्रेकिया है। ट्रेकिया होता है कि सांस नली से लेकर हमारे फेफड़ों तक जाती है, ठीक है। उसके बाद फेफड़ों में दो भागों में बढ़ जाती है, ऐसे ट्रेक, ये लंबी जो है ये ट्रेकिया है, ठीक है। ट्रेकिया के बाद क्या होता है हमारा, जो ये हमारे जो ट्रेकिया होती है दो भागों में बढ़ जाती है, जिसको हम ब्रोंकी कहते हैं। जब दो भागों में ट्रेकिया बढ़ जाती है तो इसको हम क्या कहते हैं, ब्रोंकी कहते हैं। और ये ब्रोंकी फिर क्या होती है, ये ब्रोंकी बन जाती है, मतलब श्वासिका में बन जाती है, जिसको कि ब्रोंकाइलिस कहते हैं। ब्रोंकी हो जाती है, ब्रोंकी बढ़ जाती है इसमें ब्रोंकाइलिस में। और ब्रोंकाइलिस किसमें बढ़ जाता है, फिर ब्रोंकाइलिस बन जा आ जाते हैं, वो उसमें छा पेड़ के जैसे छितरे छितरे टहनियाँ हो जाती हैं, जिसको कहते हैं एल्वेली, ठीक है। इसको हम आगे और फिगर में आपको क्लियर कर रहे हैं।
देखिए इसको हम समझते हैं, ये हमारा ये ट्रेकिया है, ठीक है। पहले हमारा जो क्या हुआ था, हमने सांस लिया, सांस कहाँ से लिया, नाक से लिया, नाक के छेद से सांस लिया। और वहाँ पे क्या होते हैं, नाक के छेद में क्या होते हैं कि हेयर होते हैं, बाल होते हैं। सबके नाक में बाल क्यों होते हैं? बाल सिर्फ शोभा बढ़ाने के लिए थोड़ा ना होते हैं। बाल क्या करते हैं हमारे, जब हम सांस के द्वारा हम सांस लेते हैं तो सांस के साथ द्वारा जो वातावरण का जो डस्ट पार्टिकल होता है वो भी तो अंदर जाता है। तो जो हमारे नोज़ में हेयर होते हैं वो उसको रोकने का काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद सांस नोज़, जब हम सांस इनहेल कर रहे हैं, वायु को इनहेल कर रहे हैं, अंदर ले रहे हैं, तो वहाँ पे नाक में जो हेयर होते हैं वो उसको डस्ट को अपने में ऑब्जॉर्ब कर लेते हैं। उसके बाद वायु कहाँ जाती है, नासा कपाट में जाती है, ठीक है। जो कि वहाँ पे क्या होता है, नासा कपाट, नाक का ऊपर वाला जो पोर्शन होता है उसको नासा कपाट कहते हैं। उसके बाद कहाँ जाता है, म्यूकस, वहाँ पे होता है नासा कपाट में म्यूकस होता है। आप देखेंगे अपने नोज़ में अगर कभी किसी ने फिंगर वगैरह डाला होगा तो वहाँ पे चिपचिपा पदार्थ होता है, ठीक है। सर्दी नहीं भी होगी तो हल्का फुल्का चिपचिपा पदार्थ होता है, उसको कहते हैं म्यूकस कहते हैं। वो जो नाक के अंदर चिपचिपा पदार्थ होता है वो म्यूकस कहते हैं। जब हम सांस लेते हैं तो उसके साथ डस्ट पार्टिकल भी जाता है, तो जो डस्ट पार्टिकल हमारे नाक के अंदर के जो हेयर है, बाल है, वो नहीं रोक पाते हैं, वो क्या करता है, उस म्यूकस में चिपक जाता है। जो हमारे नाक के अंदर तरा तरल पदार्थ होता है जिसको हम म्यूकस कहते हैं, वो म्यूकस क्या कहते हैं, अपने अंदर डस्ट पार्टिकल जो रेस्ट बचे होते हैं उसको चिपका लेता है, ठीक है। क्योंकि हमारे अंदर अशुद्ध जो भग हमारे अंदर जो डस्ट पार्टिकल नहीं जाना चाहिए, हम शुद्ध हवा लेंगे ना तो क्या होता है, हमारे नाक के अंदर ही वैसे सिस्टम है कि बाल रोकते हैं पहले डस्ट पार्टिकल को, फिर हमारा जो नाक के अंदर म्यूकस है वो रोकता है। उसके बाद कहाँ से हम लेते हैं, फिर सांस कहाँ जाती है, हवा ले, लेते हैं तो ग्रसनी में, ठीक है। ग्रसनी क्या है, तो ग्रसनी हमारे जो हमने फिगर में आपको दिखाया था ना ग्रसनी, ये क्या है, ये देखिए यहाँ पे ग्रसनी है, जस्ट आपके कहाँ ग्रसनी है, तो ग्रसनी आपके नाक के पास ही, नाक के थोड़ा सा नीचे, गले से थोड़ा सा ऊपर क्या है, ग्रसनी है, है ना। ग्रसनी से क्या होता है, यहाँ से भोजन भी अंदर जाता है और हवा भी अंदर जाता है, ठीक है। उसके बाद लैरिंग्स में आता है। लैरिंग्स क्या है, ये कंठ है ना, कंठ जिसको हम कंठ भी कहते हैं। तो कंठ से क्या होता है, आवाज़ निकलता है ना। अगर कोई किसी ने कंठ को दबा दिया, लैरिंग्स को, स्वर यंत्र को, तो आप बोल पाएंगे? नहीं बोल पाएंगे, आपकी साउंड ही नहीं निकलेगी। तो कंठ में जाता है, पहले नाक में गया, नाक में दो पोर्शन होते हैं आपके, नासा छिद्र और नासा कपाट। उसके बाद ग्रसनी में आया, फेरिंग्स में आया हवा, उसके बाद लैरिंग्स में गया, है ना, कंठ में गया। उसके बाद आएगा आपके ट्रेकिया में। ट्रेकिया का फिगर यहाँ पे आपको मैंने बड़ा सा लिख लिया हुआ है। उसके बाद कहाँ से आता है हवा, ट्रेकिया में। कहाँ से, हमारे जो लैरिंग्स कंठ से, जो हमारा लैरिंग्स है, कंठ है, स्वर यंत्र है, उसके बाद हवा कहाँ आता है, हम सांस लेते हैं तो ट्रेकिया में। ये ट्रेकिया है, ये जो है ना ट्रेकिया है। ट्रेकिया सांस नली के जस्ट ऊपर होती है और इसमें ना ऐसे सी आकार के कार्टिलेज, ये जो क्या है, ये जो है ना आप देखेंगे इसमें ये कार्ट, ये जो ऐसे ऐसे बना हुआ है इस पर ट्रेकिया में, तो ये क्या है, ये कार्टिलेज है, ये सी आकार के होते हैं ऐसे, और ट्रेकिया पे चारों तरफ से ये लिपटे रहते हैं। और लिपट, ये क्यों लिपटे रहते हैं, ये कार्टिलेज क्यों लगे, ये कार्टिलेज के बने होती है, हड्डी नहीं हो, होती है। कार्टिलेज बहुत ही मुलायम हड्डी नुमा संरचना ही है। जो बच्चे छोटे होते हैं ना तो उनकी जो इसकी जब हड्डियाँ होती हैं वो कार्टिलेज के बनी होती हैं, और जैसे जैसे उन पर कैल्सिफिकेशन होता है तो वो हड्डियाँ कैल्शियम जमने लगता है तो हड्डियाँ मजबूत कड़ी होने लगती हैं। लेकिन जो यहाँ पे है ट्रेकिया की जो हड्डी है तो कार्टिलेज की बनी होती है, यानी कि बहुत मुलायम होती है, और इसलिए ये लगी होती है ताकि हमारे ट्रेकिया की रक्षा की जाए, क्योंकि अगर इसमें नहीं रहेगा तो ट्रेकिया को एक टाइटनेस नहीं मिलेगा, ठीक है, ट्रेकिया में टाइटनेस नहीं आएगा और ट्रेकिया क्या होगा, आपस में चिपक जाएगा, चिपक जाएगा तो हम सांस कैसे लेंगे, हम ना सांस नहीं ले पाएंगे ना। तो ये क्या होता है, ये जो ट्रेकिया हो, लगी होती है इसको हम क्या कहते हैं, हाइमन कहते हैं, ठीक है। ट्रेकिया को हाइमन कहा जाता है। कैसे होता है, सी आकार के, ये जितनी भी आपको दिख रहे हैं ना ये सी आकार के होते हैं। ट्रेकिया के बाद कहाँ से जा, जाता है हवा, तो ब्रोंकाई में जाता है। ये क्या है, ये ब्रोंकाई है, ठीक है। ट्रेकिया के बाद ब्रोंकाई में हवा जाता है, ठीक है। ट्रेकिया दो भागों में जब बढ़ जाता है तो इसको हम क्या कहते हैं, ये ब्रोंकाई कहलाता है। ब्रोंकाई के बाद क्या होता है, ब्रोंक्योलिस में जाता है, ठीक है। आप देखेंगे इसमें से ये निकले हैं ना, ये हम ब्रांचेस की तरफ दोनों तरफ, तो ये क्या है, ये ब्रोंकोली है। जो ब्रांचेस की तरफ दोनों तरफ निकले हुए हैं इसको हम कहते हैं ब्रोंकोली। जब ट्रेकिया जो ट्रे हमारा जो है ब्रोंकाई है, ये ब्रोंकाई आप आगे चल के किसमें बढ़ जाता है, ब्रोंक्योलिस में बढ़ जाता है, ठीक है। इससे ही ब्रांचेस निकल जाते हैं जिसको कि शाखाओं के समान, जो कि इसको हम कहते हैं ब्रोंक्योली, ठीक है। ब्रोंकोली में बढ़ जाता है। और इसी ब्रोंकोली में क्या होता है, एल्वेलाई होती है। इसी ब्रोंकोली में ये आप देखेंगे छोटा छोटा इसमें होता है ऐसे ऐसे इस ब्रोंकोली के चारों तरफ, इस image में आप नहीं देख पा रहे हैं बट ये ऐसे ऐसे चार बहुत सारे बहुत सारे लगे होते हैं, ठीक है। इसको कहते हैं एल्वेलाई। एल्वेलाई क्या करती है, तो एल्वेलाई बहुत सारे ब्रों किस में लगते हैं, ब्रोंक्योलिस में लगे हुए होते हैं और गुच्छे के समान के आकृति के होते हैं। और ये क्या करता है, ये O2 को ऑब्जॉर्व कर लेता है। हम सांस लेते हैं, सांस ले रहे हैं तो क्या ले रहे हैं, हमारे अंदर ऑक्सीजन आ रहा है ना O2 के फॉर्म में, तो ये ये क्या करती है, एल्वेलाई सारे ऑक्सीजन को अपने में सोख लेती है, ठीक है। तो और सोख के क्या करती है, फिर ये ब्लड को दे देती है। तब वो आगे हम पढ़ेंगे कि गैसों का आदान प्रदान कैसे होता है, हमारी जो एल्वली है उससे कैसे O2 हमारे जा रहा है हमारे सारे शरीर में और कार्बन डाइऑक्साइड को हम बाहर छोड़ते हैं, भेजते हैं। तो ये उसके बाद ये हमारा एल्वेलाई से क्या हो रहा है, फिर सेल में जाता है, है ना। एल्वेलाई क्या करता है, ओ टू से ओ टू एल्वेलाई से ओ टू ब्लड ले लेता है और ब्लड सब उसको कहाँ ऑक्सीजन को भेज देता है, हमारी कोशिकाओं में भेज देता है। कोशिकाएँ कहाँ भेजेंगी, तो कोशिकाएँ माइटोकॉन्ड्रिया में भेजेंगी। हम आगे इसको डिस्कस करेंगे। I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। दोबारा हम डिस्कस करने इसको एक बार। देखिए, हमने कहा कि कि जब ब्रीदिंग हम सांस ले रहे हैं तो हमने क्या कहा कि सांस जो है, श्वसन क्या है, तो हाँ, सांस लेने और सांस छोड़ने की प्रक्रिया क्या होती है, यानी कि ऑक्सीजन लेने और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने की प्रक्रिया को हम श्वसन कह रहे हैं। ठीक है, श्वसन तंत्र क्या है, श्वसन तंत्र में बहुत हमारे शरीर के बहुत सारे अंग शामिल होते हैं और सभी मिलके क्या बनाते हैं, श्वसन तंत्र बनाती हैं। श्वसन और जब सांस लेते हैं तो क्या होता है, इसमें दो प्रक्रिया होती हैं। ब्रीदिंग में दो प्रक्रिया होती है, एक अंतःश्वसन होता है, एक निःश्वसन होता है। अंतःश्वसन में हम सांस ग्रहण करते हैं, निःश्वसन में छोड़ते हैं। सांस में क्या क्या ले रहे हैं, नाइट्रोजन ले रहे हैं 78%, ऑक्सीजन ले रहे हैं 21%, कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे हैं 0.03% और जलवाष्प ले रहे हैं 0.5%। छोड़ क्या रहे हैं, तो जितना हमने नाइट्रोजन लिया था उतना नाइट्रोजन छोड़ दिया। ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड की हेराफेरी होती है, यानी कि ऑक्सीजन 21 ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं सिर्फ 17%, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03 ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं सिर्फ 4% और जलवाष्प six point five percent five percent छोड़ रहे हैं। तो इस प्रकार हमने देखा यहाँ मेजर चेंजेस किसमें है, कार्बन डाइऑक्साइड में और ऑक्सीजन में है। तो ब्रीदिंग की प्रक्रिया हमने समझ ली, हमने देखा कि हमने क्या लिया और क्या छोड़ा। उसके बाद हमने पढ़ा, हमने देखा कि हमारे जो सांस लेने में कौन-कौन से अंग शामिल होते हैं, है ना। हमने देखा कि हमारे नासा छिद्र है, नासा छिद्र जो नाक का जो छिद्र है वो शामिल है, उसमें क्यों बाल लगे हुए हैं, उसमें क्यों चिपचिपा पदार्थ है, वो भी हमने समझ समझा, है ना, कि वो हमारे डक्ट जो हमारे सांस के द्वारा जो हम एक्स्ट्रा पार्टिकल ले रहे हैं, डस्ट पार्टिकल ले रहे हैं, उससे हमारी बचाव करते हैं। ठीक है, उसके बाद हाँ, कहाँ जाती है सांस, ग्रसनी में जाती है, जिसको कि फेरेंस कहते हैं। उसके बाद स्वर यंत्र यानी कि कंठ में जाती है और जिसको कि लैरिंस कहते हैं। उसके बाद कहाँ गया, ट्रेकिया में जा रहा है, और ट्रेकिया क्या हो रहा है, ट्रेकिया पे एक लगा हुआ है कार्टिलेज, कार्टिलेज जिसको कि हाइमन कहते हैं। वो कार्टिलेज कैसा होता है, सी आकार का होता है, और उस कार्टिलेज को क्या कहते हैं, हाइमन कहते हैं। क्यों लगा रहता है हाइमन, क्योंकि हमारी जो ट्रेकिया है अगर हाइमन नहीं होगा तो आपस में चिपक जाएगा, आपस में चिपक जाएगा तो हम सांस नहीं ले पाएंगे। फिर ट्रेकिया के बाद कहाँ जा रहा है हवा, तो ब्रोंकाई में जा रहा है। ट्रेकिया ही आपस आगे चल के दो भागों में बढ़ जा रही है, है ना, ट्रेकिया ही आगे चल के दो भागों में बढ़ रही है। यहाँ पे दो भागों में बढ़ गई ट्रेकिया, इसको हम क्या कह देते हैं, जब ट्रेकिया, ये ट्रेकिया थी, ट्रेकिया बढ़ गई तो ये ब्रोंकाई हो गई, ठीक है, ब्रोंकाई से ब्रोंक्योलिस हो गया, ठीक है, ब्रोंकोलिस मिल गया, ब्रोंकोलिस में एल्वेली है, छोटा छोटा एल्वेली है, ठीक है, और एल्वेली क्या कहती है, एल्वेली रक्त को ऑब्जॉर्ब ले लेती है, ठीक है, जब हम सांस लेते हैं तो O2 ले लेती है, O2 लेके किसको दे देती है, रक्त को दे देती है, ब्लड को देती है। ब्लड क्या करता है, उस O2 को कोशिकाओं में ले जाता है, वहाँ छोड़ देता है, और कोशिकाएं क्या करती है, माइटोकॉन्ड्रिया में जाता है, वहाँ पे क्रेब्स साइकिल की प्रक्रिया होती है और क्रेब्स साइकिल चलता है तो हमें एटीपी मिलता है, एटीपी से हमें ऊर्जा मिलता है। ओके, I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया। अब हम देखते हैं, ये वही है जो हमने आपको अभी समझाया, वो मैंने लिखित फॉर्म में, रिटर्न फॉर्म में यहाँ पे दे दिया है कि श्वसन तंत्र में कौन कौन से अंग शामिल होते हैं। तो बाहरी नथुने शामिल होते हैं, नथु न, नथुने नथुने यानी कि नथ, हमारा जो नाक का जो पोर्शन होता है, तो वो किसके लिए शामिल है, वो क्यों है, तो उससे हम क्या करते हैं, हवा लेते हैं, है ना, हवा अंदर करते हैं। नाक कक्ष जो धूल और गंदगी को हवा से छानने के लिए और बालों को और बालों से बलगम से ढका होता है, ठीक है, बालों और बलगम से ढका होता है। और बलगम और बाल क्या करते हैं, हमारे डस्ट पार्टिकल को हमारे शरीर में नहीं आने देते हैं हवा सांस के माध्यम से। नेक्स्ट क्या है, ग्रसनी है। ग्रसनी कहाँ है, तो यह नाक कक्ष के पीछे एक मार्ग है और हवा और भोजन दोनों के लिए सामान्य रूप से कार्य करता है। अब आप कहेंगे कि हवा भी ग्रसनी से अंदर जा रहा है और भोजन भी जा रहा है, तो दोनों एक साथ कैसे जाता है? तो देखिए दोनों एक साथ, दोनों एक साथ जाता नहीं है, हवा और सांस, भोजन और सांस का जो है मार्ग एक ही है, जिसको हम ग्रसनी कहते हैं। लेकिन ग्रसनी में एक एपिग्लोटिस लगा रहता है। देखिए आपको फिगर से समझाती हूँ कहाँ एपिग्लोटिस होता है। देखिए ये क्या है, ये आपका फिगर है, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये हमने कहा कि ये हमारा क्या है, ग्रसनी है। कहाँ है ग्रसनी, यहाँ पे ग्रसनी है और भोजन और वायु दोनों का एक ही मार्ग है। लेकिन इसी ग्रसनी में यहाँ पे एक होता है एपिग्लोटिस कहते हैं, ठीक है, एपिग्लोटिस, एक minute, E P I G L O T E S, epiglottis होता है, ठीक है। तो एपिग्लोटिस क्या कहता है, ये ग्रसनी में लगा होता है, ठीक है, एक छोटा सा यंत्र होता है, और वो क्या करता है, जब हम सांस लेते हैं तो सांस लेते हैं तो वो सांस की नली की तरफ खुल जाता है, ठीक है, यानी कि सांस की तरफ ये जो यहाँ पे एपिग्लोटिस होता है वो इधर खुल जाएगा। सांस लेंगे तो फेफड़ों में जाने के लिए ये इधर हो जाएगा और हमारा भोजन जो नली है जहाँ से अंदर जा रहा है वो उस तरफ बंद हो जाता है, यानी कि पर्दा कर देता है, ठीक है। एपिग्लोटिस क्या करता है, भोजन की नली को बंद कर देता है और सांस की तरफ खुल जाता है। और जब हम खाना खाते हैं तो सांस की तरफ बंद हो जाता है और भोजन की तरफ खुल जाता है, यानी कि ये मूव करता रहता है। जब हम सांस लेंगे तो भोजन की तरफ मुड़ जाएगा, भोजन की नली को बंद कर देगा, और जब हम भोजन लेंगे तो सांस की नली को बंद कर देगा। इसलिए होता है बंद, ऐसा होता है क्योंकि दोनों का एक ही मार्ग है। अगर ये बंद एपिग्लोटिस नहीं होगा तो क्या होगा, जब हम खाना खाएंगे तो खाना कहाँ चला जाएगा, हमारे सांस नली में चला जाएगा, और सांस नली में चला जाएगा तो फिर क्या होगा, बहुत परेशानी हो जाएगी। और हम सांस कैसे लेंगे वहाँ पर, क्योंकि वो तो हवा का जगह है, वहाँ अगर भोजन जाएगा तो हमें परेशानी होगी, हमारा तबीयत खराब हो जाएगा, हम मर भी सकते हैं, है ना, सांस ही रुक जाएगा, क्योंकि सांस की नली में, हवा की नली में खाना पड़ जाएगा तो हम सांस कहाँ से लेंगे। तो एपिग्लोटिस का बहुत ही महत्वपूर्ण काम है कि जब हम सांस लेते हैं तो यह भोजन के मार्ग को क्या कर देता है, बंद कर देता है, और जब हम भोजन ग्रहण करते हैं तो सांस के मार्ग को बंद करता है, ठीक है। ये मूव करते रहता है। तो इसको मूव करने के लिए निर्देश कौन कौन देता है, तो हमारा ब्रेन देता है।
एपिगोटस को हमारा ब्रेन निर्देश देता है। जब हम खाना खा रहे होते हैं तो ये क्या करता है, खाना के मार्ग को खोल देता है, और जब हम सांस लेते हैं तो सांस के मार्ग को खोल देता है। आप देखेंगे कभी-कभी हमें खाना खाते खाते हिचकी आ जाती है या भोजन अटकने लगता है। क्यों अटकने लगता है? क्योंकि हमारा ध्यान भोजन पे नहीं होता है, हम कुछ और सोच रहे होते हैं। तो कुछ और सोच रहे होते हैं तो हमारा दिमाग कहीं और मशगूल होता है और हम खाना खा रहे हैं, ध्यान हमारा कहीं और है, दिमाग कहीं और काम कर रहा है, खाना खा रहे हैं। तो वो क्या करता है, दिमाग एपिगोटस को निर्देश देना भूल जाता है कि तुम श्वास नली को बंद करो, खाना की तरफ नली को खोलो। तो इसके वजह से हमें हिचकी आती है, ठीक है। तो इस प्रकार हमने देखा कि जो हमारा जो है सांस लेने का प्रक्रिया कौन-कौन से अंग शामिल हैं, है ना। अब हम देखते हैं, और एक और चीज़ आपको बताना है कि हाँ, सांस जब हम लेते हैं और सांस छोड़ते हैं, फेफड़े को सांस लेने में मदद कौन करता है? तो डायफ्राम करता है। फिर ये डायफ्राम है, ठीक है, ये डायफ्राम है। डायफ्राम क्या करता है, फेफड़ों में इतनी ताकत नहीं होती है कि वह जब सांस लें तो ऊपर जाए और नीचे जाए, नहीं, इसको मदद करता है, सांस लेने में मदद करता है डायफ्राम, ठीक है। ये वाला जो पोर्शन है आपका पेट के ऊपर होता है डायफ्राम। तो डायफ्राम जब हम सांस लेते हैं तो ऊपर जाता है, जब हम सांस छोड़ते हैं तब नीचे जाता है, है ना। जब हम सांस लेते हैं तो डायफ्राम कहाँ जाता है, जब हम सांस लेते हैं तो डायफ्राम नीचे हो जाता है, ठीक है। आप देखे देखिए और आपको महसूस करिए, आप सांस खींचिए, आपको महसूस होगा कि जो हमारा डायफ्राम है वो नीचे जा रहा है, और जब हम सांस छोड़ते हैं तो डायफ्राम ऊपर चला जाता है। तो डायफ्राम लगातार मूव करते रहता है, ठीक है। सांस लेने में डायफ्राम का महत्वपूर्ण योगदान है। अगर डायफ्राम नहीं रहेगा तो हमारे फेफड़े में इतनी ताकत नहीं होती है कि वो सांस को खींच सके और सांस को छोड़ सके। लेकिन जब एक औरत प्रेग्नेंट होती है, एक वुमेन प्रेग्नेंट होती है, तो वो सांस डायफ्राम से नहीं लेती है। क्यों नहीं ले पाती है सांस? डायफ्राम क्यों नहीं मदद कर पाता है? इसलिए नहीं मदद कर पाता है कि जब औरत प्रेग्नेंट होती है तो जो उसका डायफ्राम के नीचे का जो पेट का पोर्शन होता है वो बड़ा हो जाता है, और बड़ा हो जाता है तो डायफ्राम में टच हो जाता है। अब डायफ्राम के पास जगह नहीं है कि वो नीचे ऊपर हो सके, वो मूव नहीं कर पाता है। तो जब आ, कोई वीमेन प्रेग्नेंट होती है तो उस समय उसके जो रिब्स होती है ना, पसलियाँ, <coughs> सॉरी, उस वक्त उसकी जो पसलियाँ होती हैं जो यहाँ होती हैं फेफड़ों में, हमने हमारी पसलियाँ होती हैं ना, <coughs> सॉरी एक मिनट पानी पी लूँ। <coughs> फेफड़ों में जो पसलियाँ होती हैं जो प्रेग्नेंट वुमेन को सांस लेने में मदद करती है, फेफड़ों को ऊपर नीचे करने में मदद करती है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि डायफ्राम का क्या काम है, है ना। डायफ्राम हमारे सांस लेने में फेफड़ों को मदद करता है, ठीक है। उसके बाद हम आगे देखते हैं आगे क्या है। ये देखिए वही पोर्शन है कि सांस लेने का पथ क्या है, यानी कि कैसे कैसे हम सांस लेते हैं। पहले नासा द्वार में जाता है, फिर ग्रसनी में जाता है, फेरिंग्स में, फिर लैरिंग्स में, फिर ट्रेकिया में, ब्रोंकाई में, ब्रोंक्यूलिस में, फेफड़े में, फिर एल्वेली में, उसके बाद ब्लड में, है ना। ब्लड के बाद क्या होता है, फिर आगे का पोर्शन जब हमारा जो ये ब्लड तक तो ठीक है, एल्वेओली तक ठीक है, एल्वेओली के बाद ब्लड हो गया, गैसों का आदान प्रदान हो गया। उसके बाद क्या होगा, हमारी जो है बाह्य श्वसन यहाँ समाप्त हो जाती है। ये सारे हमने पढ़ लिया, लैरिंग्स क्या है, एपिग्लॉटिस क्या है, श्वास नली क्या है, ठीक है, ब्रोंकी, ब्रोंक्योलिस, फेफड़े। देखिए अब फेफड़े के बारे में समझ लीजिए, जो फेफड़ा हमारा है ये उत्तक, पतली उत्तक से बना होता है और इसको फेफड़े की तरफ चारों तरफ जो कवर किया होता है ना, एक झिल्ली जैसी होती है जिसको हम फ्लूरा कहते हैं। ये फ्लूरा क्यों होता है? फेफड़ों की सुरक्षा प्रदान करने के लिए होता है। और इसी के अंदर क्या होती है, फेफड़े हमारे पसलियों के अंदर बंद होते हैं। रिब्स जो होते हैं हमारे पसलियों के अंदर बंद होते हैं, पसलियाँ और उपासलियों से बनते हैं, ठीक है। उसके बाद डायफ्राम हम समझ ही लिए हैं। अब हम पढ़ते हैं इंटरनल respiration क्या होता है, जिसको कि cellular respiration भी कहते हैं, आंतरिक श्वसन भी कहते हैं, ठीक है। क्या है, पहले हमने बाह्य श्वसन पढ़ा। बाह्य श्वसन में क्या था काम कि हम नाक से सांस ले रहे हैं, है ना, हमने नाक से सांस लिया, फिर कहाँ गया, हमारी ग्रसनी में गया, है ना, फिर हमारे कंठ में गया, श्वास नली में गया, ब्रोंकाई में गया, ब्रोंक्योलिस में गया, फिर क्या हुआ, एल्वेओली में गया, एल्वेओली से क्या हुआ, गैसों का हमारा आदान प्रदान होगा और फिर वहाँ पे क्या हो गया, एल्वेओली तक हो गया, लंग्स, वहाँ पे ब्लड हुआ, ब्लड से मिला O2, ठीक है, ब्लड से O2 मिलने तक क्या है, हमारा बाह्य श्वसन है, एक्सटर्नल respiration है। अब हम internal respiration पढ़ेंगे, ठीक है। आपको एक्सटर्नल respiration समझ में आ गया। एक्सटर्नल respiration में ज़्यादा कुछ है ही नहीं, बस हमारे बॉडी का कौन-कौन सा पार्ट सांस को खींचने का काम कर रहे हैं, तो हम क्या वह पढ़ते हैं हम एक्सटर्नल respiration में, ठीक है। अब हम देखेंगे internal respiration क्या होता है, जिसको कि cellular respiration भी कहते हैं और आंतरिक श्वसन भी कहते हैं। आंतरिक श्वसन कहाँ होता है, तो आंतरिक श्वसन देखिए, बाह्य श्वसन कहाँ हुआ तो लंग्स तक सीमित रहता है, फेफड़ों तक सीमित रहता है बाह्य श्वसन। आंतरिक श्वसन कहाँ होगा, तो आंतरिक श्वसन हमारे सेल के अंदर होता है, कोशिका के अंदर होता है, जो ठीक है, कोशिका के अंदर होता है, किसके द्वारा होता है, हेमोग्लोबिन के द्वारा होता है, ठीक है। एल्वेओली से किसमें मिल गया था O2, रक्त में मिल गया था ना। अब रक्त, वहाँ रक्त में क्या होता है, हेमोग्लोबिन होता है, होता है। अब हेमोग्लोबिन के बाद आगे होगा हमारी आंतरिक श्वसन श्वसन। हेमोग्लोबिन ने क्या किया, हेमोग्लोबिन ने O2 ले आके कोशिका में दे दिया, ठीक है। अब कोशिका उस ऑक्सीजन से जिस कोशिका में जिसको हेमोग्लोबिन ने दिया है उससे क्या होगा, आंतरिक श्वसन स्टार्ट होगा। आन देखिए कोशिका में श्वसन दो प्रकार से होता है, एक को कहते हैं ऑक्सी श्वसन और दूसरा को अनऑक्सी श्वसन। ऑक्सी श्वसन में क्या होता है, ऑक्सीजन की ये ऑक्सी श्वसन होता है, अनऑक्सी श्वसन। अनऑक्सी श्वसन में क्या होता है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति होती है, यानी कि O2 की यहाँ पे आवश्यकता नहीं होती है। किसमें, अनऑक्सी श्वसन में। अनऑक्सी आपको समझ में आ रहा है, अनऑक्सी यानी कि ऑक्सीजन की आवश्यकता क्या होती है, नहीं होती है, ठीक है। तो इसके इसलिए हम क्या कहते हैं, अनऑक्सी श्वसन कहते हैं। और ऑक्सी श्वसन ये कहाँ होता है अनऑक्सी श्वसन, तो ये होता है जीव द्रव में, है ना, साइटोप्लाज्म में होता है अनॉक्सी श्वसन। इसमें क्या होता है, आपको याद होगा जब हम पढ़ रहे थे कि हम लोगों ने कार्बोहाइड्रेट में पढ़ा था ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया, ठीक है, जिसमें क्या हो रहा था, ग्लूकोज से क्या बन रहा था, पायरुविक बन रहा था, ठीक है। ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया में क्या होता है, ग्लूकोज टूटता है और पायरुविक अम्ल में कम कन्वर्ट होता है। तो इस साइटोप्ला जो कोशिका द्रव में, जीव द्रव में क्या होता है, साइटोप्लाज्म में क्या होता है, अनऑक्सी श्वसन होता है। इसमें श्वसन के लिए जब हमने वहाँ खा लिया, हमें ऊर्जा मिल गया, हमें ग्लूकोज मिल गया, अब उससे तो हमें एनर्जी नहीं मिलेगी ना, तो हमें क्या चाहिए, हमें हम फिर आंतरिक श्वसन करेंगे और आंतरिक श्वसन से क्या होता है कि एटीपी रिलीज होती है, ठीक है। अनाक्सी श्वसन में क्या होता है, ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। और ये कहाँ होता है अनाक्सी श्वसन, तो ये साइटोप्लाज्म में होती है, जीव द्रव में होती है, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, जीव द्रव कहते हैं। अनाक्सी श्वसन जीव द्रव में होती है, जिसको कि साइटोप्लाज्म में कहते हैं। इससे हमें यहाँ पे क्या मिलती है, चार एटीपी मिलती है, ठीक है। चार क्या मिल रही है, एटीपी मिल रहा है। और यहाँ पे साइटोप्लाज्म में चार एटीपी उपस्थित होता है, जो कि ग्लूकोज को क्या करता है, ग्लाइकोलिसिस की क्रिया द्वारा पायरुविक में बदल देता है, ठीक है। ग्लूकोज को ग्लाइकोलिसिस की क्रिया द्वारा पायरुविक में बदल देता है और पायरुविक क्या करता है, फिर ये किसे बदलता है, यहाँ पे दो पायरुविक मिल जाते हैं। ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया में हमें ग्लूकोज से दो पायरुविक मिलते हैं, दो पायरुविक अम्ल मिलते हैं। और ये क्या करता है, ये थर्टी सिक्स एटीपी बनाता है, यानी कि एक पायरुविक अठारह एटीपी बनाता है, तो दो पायरुविक है, पायरुविक है तो थर्टी सिक्स एटीपी बनेगा, ठीक है। तो आपने समझा कि जो अनऑक्सी श्वसन है, ठीक है, वो कहाँ हो रहा है, वो जो हमारे आंतरिक श्वसन होती है, आंतरिक श्वसन कहाँ होता है, तो हमारे सेल के अंदर होता है, कोशिका के अंदर होता है। और इसमें कौन मदद करता है, तो हीमोग्लोबिन मदद, हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है, ठीक है। हीमोग्लोबिन क्या करता है, तो ये सेल का जो कोशिका है उसमें सेल में कितने प्रकार के श्वसन होती है, तो दो प्रकार की होती है, एक अनऑक्सी श्वसन, दूसरा ऑक्सी श्वसन। अभी हम अनऑक्सी श्वसन के बारे में देखें कि अनऑक्सी श्वसन में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। और ये कहाँ हो रहा है, ये साइटोप्लाज्म में हो रहा है। साइटोप्लाज्म में चार एटीपी उपस्थित होता है, जो कि ग्लूकोज को किसी कन्वर्ट करता है, ग्लूकोज को पायरुविक में ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया द्वारा पायरुविक में बदलता है, ठीक है, जिसमें कि दो एटीपी खर्च हो जाते हैं और दो एटीपी बच जाते हैं। उस दो एटीपी खर्च करने से थर्टी एट एटीपी बनाता है, ठीक है। सिर्फ दो एटीपी खर्च करके साइटोप्लाज्म में थर्टी सिक्स एटीपी बनता है, ठीक है। दो एटीपी बचा रहता है, उसका आगे काम आएगा। उसके बाद हम देखते हैं ऑक्सी श्वसन में क्या होता है। ऑक्सी श्वसन कहाँ होती है, माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। और ऑक्सी श्वसन के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। ये कहाँ हो रहा है ऑक्सी श्वसन, माइटोकॉन्ड्रिया में है, ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। यहाँ ओ टू हमें, ओ टू हमें क्या चाहिए, ओ टू की आवश्यकता होती है। यहाँ पायरुविक अम्ल पर क्या होती है, क्रेब्स साइकिल की प्रक्रिया होती है, ठीक है। क्रेब्स साइकिल भी मैं पढ़ा चुकी हूँ आपको कार्बोहाइड्रेट वाले, कार्बोहाइड्रेट के चयापचय में, जब मेटाबॉलिज्म हम कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म देख रहे थे तो क्रेब्स साइकिल भी मैंने पढ़ाया था। तो क्रेब्स साइकिल ये क्या होता है, अन ऑक्सी श्वसन में क्रेब्स साइकिल की प्रक्रिया होती है और ये कहाँ होती है, ये माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, ठीक है। इसमें ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। और जो हमें थर्टी सिक्स एटीपी बना था अनाक्सी श्वसन में वो 36 एटीपी और यहाँ दो एटीपी बचा हुआ था तो 36 प्लस टू एटीपी मिलके बन जाते हैं 38 एटीपी और 38 एटीपी क्या करते हैं, हमें ग्लूकोज प्रोवाइड कराते हैं। तो इस प्रकार क्या होता है, हमें ऊर्जा प्रोवाइड कराते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहते हैं, ऊर्जा का पावर हाउस भी कहते हैं। तो इस प्रकार हमारा जो श्वसन है ये क्या है, श्वसन तंत्र ये कंप्लीट हुआ, जिसमें हमने देखा कि श्वसन तंत्र में क्या क्या होता है, कौन कौन से अंग शामिल हैं, श्वसन कितने प्रकार की होती है, इन इंस्पिरेशन किसे कहते हैं, एक्सपिरेशन किसे कहते हैं, हमने ये देखा, ठीक है। और प्लस हमने देखा कि ऑक्सीकरण श्वसन क्या है, अनऑक्सीकरण श्वसन क्या होती है, है ना। तो I hope आपको क्लास समझ में आया होगा। इसको दोबारा तो रिपीट अगर करना होगा, नहीं समझ में आया तो जा, जाके वापस से वीडियो को देखिए दो तीन बार, अच्छी तरह से समझ में आएगा। क्योंकि आपको देखिए जो बाह्य श्वसन है वो तो ईजी है, वो बहुत ईजी है, उसमें कुछ नहीं है, सिर्फ अंगों कहाँ कहाँ हवा हमारे, हम सांस ले रहे हैं तो कहाँ कहाँ जा रहे हैं बाह्य श्वसन। लेकिन जो आंतरिक श्वसन है वो आपको समझना है कि आंतरिक श्वसन में क्या हो रहा है। आंतरिक श्वसन में, आंतरिक श्वसन पहले कहाँ हो रही है ये देखिए, तो कोशिका में होती है, सेल में होती है, और किसकी मदद से होती है, तो हीमोग्लोबिन की मदद से होती है। और इसमें आंतरिक जो सेल में जो होती है श्वसन होती है वो दो प्रकार की होती है। एक को कहते हैं अनऑक्सी श्वसन, दूसरा को ऑक्सी श्वसन। अनऑक्सी श्वसन कहाँ होगा, तो साइटोप्लाज्म में होगा, और ऑक्सी श्वसन कहाँ होगा, माइटोकॉन्ड्रिया में होगा। दोनों में डिफरेंसेस है। अनऑक्सी श्वसन में क्या होता है, ग्लूकोज से ग्लाइकोलाइसिस, ग्लूकोज से क्या होता है, ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया द्वारा पायरुविक बनता है। कितना पायरुविक बनेगा, दो पायरुविक। और यहाँ पे चार हमारे पास एटीपी थे, जिसमें कि दो एटीपी खत्म हो जाते हैं, जो बच जाते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, दो एटीपी जो बचा हुआ है वही माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगा, और 36 एटीपी ये जो हमने इससे बना था, हमें जो पायरुविक से मिला, तो 36 प्लस टू क्या हो गया, 36 प्लस टू थर्टी एट ATP हो गया, और ये 38 एटीपी फिर ग्लूकोज में कन्वर्ट होंगे और हमें ऊर्जा देने का काम करते हैं।
तो इस प्रकार हमारा श्वसन तंत्र समाप्त हुआ, है ना। I hope आपको क्लास समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.